दोस्तों, आप अगर एक samsung मोबाइल यूज़र है और Galaxy S twenty one F user है तो आपके लिए samsung ने एक बहुत ही बड़ा update रोल आउट किया है। तो ये update का साइज़ आप देख सकते हैं one one three two point five nine M B का है और इसमें जो आपको Security Patch लेवल देखने को मिलेगा फर्स्ट अगस्त 2023 का देखने को मिलेगा। और ये जो update है, इस update में क्या क्या आपको न्यू चीज़ देखने को मिलता है, क्या क्या न्यू फीचर्स आपको देखने को मिलता है, वो इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे। तो ये जो update है, ये update आपको करने के लिए सबसे पहले सेटिंग के अंदर जाना है और सेटिंग के अंदर जाने के बाद software update के अंदर जाना है और डाउनलोड एंड इंस्टॉल के ऊपर आप अगर टैप करेंगे तो आपको ये जो update है, ये update देखने को मिल जाएगा। तो मेरा यहाँ पे लेटेस्ट वर्जन में अपडेटेड है तो मुझे नहीं दिखा रहा है, तो आप अगर देखेंगे तो आपको देखने को मिल जाएगा। तो इस update में क्या क्या न्यू फीचर्स आया है वो जानने से पहले आप सबसे पहले देख लीजिए कि मेरा यहाँ पे सॉफ्टवेयर अपडेटेड है। तो सेटिंग के अंदर जाके नीचे स्क्रॉल डाउन करके software update के ऊपर टैप करेंगे और उसके बाद लास्ट update के ऊपर टैप करेंगे तो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। ये जो update है, इस update के बारे में सब कुछ आपको डिटेल में देखने को मिल जाएगा। तो ये जो update है ये आपका फर्स्ट अगस्त 2023 का Security Patch लेवल के साथ आता है और 1132.59 MB का update है। तो इस update के बारे में और भी डिटेल में आपको अगर जानना है तो आपको यहाँ पे एक लिंक मिलता है, इस लिंक के ऊपर आप टैप करेंगे। टैप करने के बाद आपको ये जो update है, इस update के बारे में सब कुछ डिटेल में यहाँ पे बताया जाएगा। यहाँ पे आपको इसको इंग्लिश कर लेना है और इंग्लिश करने के बाद ये जो Security Patch लेवल है, इस Security Patch लेवल और इस update में क्या क्या न्यू फीचर्स आया है, क्या क्या बग फिक्स किया गया है, वो सारा आपको वहाँ पे देखने को मिल जाएगा। तो ये जो update है, इस update को आप अगर करेंगे तो आपको सबसे पहले तो Security Patch लेवल जो देखने को मिलेगा वो लेटेस्ट देखने को मिलेगा। Galaxy S twenty one F E के लिए मैं बात कर रहा हूँ। और दूसरा कोई भी फ़ोन आपके पास अगर है, एस सीरीज़ का है, नोट सीरीज़ का है, फ्लिप सीरीज़ का, फोल्ड सीरीज़ का, ए सीरीज़ का, एम सीरीज़ का फ़ोन है, तो आपको ये update देखने को मिल जाएगा। ये one U I six point zero update का पहला update है। इसके बाद इसमें जो update आएगा वन you आई सिक्स का update आएगा। तो इसलिए इतना बड़ा update आपको दिया गया है, वन जी बी के ऊपर का ये update है। तो ये update को आप कर लीजिए। ये update होने के बाद आपके फ़ोन में वन you आई 6.0 का update आएगा। और इस update में आपको जो न्यू फीचर्स देखने को मिलता है, आपको एक ही न्यू फीचर्स इसके अंदर देखने को मिलता है। आपको यहाँ पे जो मल्टी कंट्रोल का जो बटन है ये आपको कंट्रोल सेंटर के अंदर देखने को मिलता है। आप अगर मल्टी कंट्रोल को यूज़ करते हैं तो आपको कंट्रोल सेंटर के अंदर इसका एक टैब देखने को मिल जाता है। तो इसके पहले update में आपको ये फीचर देखने को नहीं मिलता था। तो मल्टी कंट्रोल के अंदर ही आपको एक न्यू फीचर देखने को मिलता है, जो कि कंट्रोल सेंटर से आप मल्टी कंट्रोल को ऑन और ऑफ कर सकते हैं। और दूसरा कोई खास फीचर्स आपको इसके अंदर देखने को नहीं मिलता है। आपको बस डिवाइस का स्टेबिलिटी इंप्रूवमेंट देखने को मिलता है और बग फिक्सेस देखने को मिलता है और मल्टी कंट्रोल का एक बटन देखने को मिलता है कंट्रोल सेंटर के अंदर। तो ये एक बेसिकली Security Patch लेवल का ही update है, जिसमें आपका phone latest Security Patch लेवल में update हो जाएगा। और ये वन you आई 6.0 का पहले का update है। तो इस update को आप ज़रूर से कर लीजिए। इस update के बाद आपके फ़ोन में वन you आई 6 का update देखने को मिलेगा। तो इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अगर इन्फॉर्मेटिव लगा है तो आप वीडियो को प्लीज़ एक लाइक कर दीजिए, क्योंकि आपका एक लाइक से हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है। और आपके अगर मन में कोई सवाल सुझाव क्वेश्चन है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो मिलते हैं कुछ और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तो तब तक के लिए बाय बाय।